तो मेरा नाम है योगेश्वर सिंग राथ होड तो बेसिकली हमारे इंडिया में लड़कों में तीन प्रकायर के आसिक पाये जाते हैं एक होते हैं कबीड सिंग दूसरे होते हैं सादी में जरूर आना वाले सत्तू और तीसरे होते हैं हमारे जैसे जो होते हैं सस्ते कुमार भी किसास ठीक है तो वक्त जाया ना करते हुए मैं सिदा साहरी सुनाता हूं आपको कि हमने चाहा था जिसे वब किसी की हो गई कि हमने चाहा था जिसे वब किसी की हो गई चाहते थे दिलनमाजी ना करें पर हो गई कि हमने चाहा था जिसे वो अब किसी की हो गई चाहते थे दिल नमाजी ना करें पर हो गई और इसक में उनके जो हमने की थी नजमेदारियां कि इसक में उनके जो हमने की थी नजमेदारियां वे धरी हैं दिल में मेरे और धरी ही रह गई कि न कर सके उनको बया उस वक्त जब हम मिल गए दिल मेरा मदोश था, खामोश होकर रह गए कि कहना था कुछ और पर, कि कहना था कुछ और पर लबजोन की गुस्ताखियां कहन पाए वक्त में अब रह गई तनहाईयां कि वो वक्त था, अब वक्त है, जिस वक्त में तुम ना मिली कि वो वक्त था, अब वक्त है, जिस वक्त में तुम ना मिली दिल में सूरत थी तुम्हारी, बस तुम्हारी रह गई दिल में सूरत थी तुम्हारी, बस तुम्हारी रह गई इसी के साथ, इसी के बाद एक और सुनाता हूँ कि हरसाम जिनकी याद में महफिल सजाए बैठे हैं वो अब किसी और के नाम का सिंदूर लगाए बैठे हैं कि हरसाम जिनकी याद में महफिल सजाए बैठे हैं वो अब किसी और के नाम का सिंदूर लगाए बैठे हैं और चान बनाया था जिसे हमने कभी अपने आंगन का कि चान बनाया था जिसे हमने कभी अपने आंगन का वो किसी रकीब के घर का चिराग जलाए बैठे हैं और सिक्वा नहीं है तुमसे कि सिकवा नहीं है तुमसे बिछ़ड़ जाने का हमें पर उस सर्द रात पर आज भी हम दिल जलाए बैटे तो यही श्टोरी थी श्टोरी तो समझ में आ गई होगी आप सबको तो उसके बाद वो लड़की मिलने आती है साधी अधी होने के बाद तो कहती है कि कब तक इंतजार करोगे कब तक इंतजार करोगे अब तो मेरी साधी भी हो चुकी है तो मैंने कहा कोई पसंद ही नहीं आती तब उसने कहा कि कोसिस तो करो तो मैंने उस पर लिखा था कि सारी कोसिसे नाकाम होंगी यकीन कर कि सारी कोशी से नाकाम होंगी यकीन कर तेरे बाद जिन्दगी नासान होगी यकीन कर कि कई नजम लिखे मैंने तेरे हिजर पर मेरी हर महफिल तेरे इसके नाम होगी यकीन कर और किसी रकीब का रुतबा मुझ पर भारी पड़ा उसकी छुवन भी तेरे जिसम को हराम होगी यकीन कर और तेरे दामन में कोई दाग न होगा वादा रहा पर अब महबत सरयाम होगी यकीन कर जाते जाते आप सब को एक नसिहत देना चाहता हूं कि अगर उसके कसूर को नजर अंदाज कर तुम उसे बेकसूर कहते हो तुम मेरे दोस्ट यकीन मानो तुम महबत झाल झाल